स्वागत है फ्रेंड्स आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल स्मार्ट स्टडी में और आज हम बिटी सी सेकेंड सेमेस्टर के लिए समाजिक अध्यन सिक्षन की क्लास लेके आये हैं जिसमें होंगे 20 अतिला उत्रे प्रसन तो आप फ्रेंड्स वीडियो को आँ तक देखेगा अगर आपको वीडियो फ़संद आए तो लाइक और शेयर जरू करना और जिन्होंने हमारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है वो सस्क्राइब करना फ्रेंड्स आज का पहला क्वेशन है जाता है मोरे वंस का संसापक कोन था तो इसका सही उत्र हो जाता है मोरे वंस का संसापक चंदरगुप्त मोरे था प्रिशन नम्र दो है सामंत कौन थे तो इसका उत्तर होगा सामंत एक नया वर्ग था जो समाज में प्रमुक्ता के साथ महत्वपूर्ण स्थान बना रहा था प्रस्ण नमर तीन आजाता है पर्मारवंस की स्थापना किस ने की तो इसका सही उत्तर होगा पर्मारवंस की स्थापना राजिस्थान में आबू परवत के निकट कृष्ण राय नामक व्यक्ति ने की थी तो पर्मारवन्स की स्थाप्णा किसने की कृष्ण राय नाम के व्यक्ति ने की थी चलिए प्रिसन नमर चार जाता है अब संक्राचारे ने कौन कौन से मठ इस्थापित किये तो संक्राचारे ने बद्रिनाथ, जगनाथपुरी, द्वारकापुरी और सिंग्रेदी में मठ इस्थापित किये प्रिसन नमर पांच जाता है अच्छे से पढ़ लिजिएगा फ्रेंड्स राजपूत कालीन पूर्वी भारत के पुर्मुक मंदिरों के नाम लिखिए इम्पोर्टन क्वेश्चन है राजपूत कालीन पूर्वी भारत के पुर्मुक मंदिर, कंदर्या महादेव, दिलवाडा मंदिर, लिंगराज मंदिर, मुक्तेश्वर मंदिर, कोनार का सूर्य मंदिर और केलास मंदिर हैं प्रसन नमर 6 जाता है अब राजपूत काल के पुर्मुक राजवंस बताईए तो इसका उत्तर होगा राजपूत काल में दक्षिन के पुर्मुक राजवंसों में चोल, पल्लव, चालुक्या वे राश्टकूट पुर्मुक थे यानि कौन-कौन से राजवंस थे प्रसन नमर 8 जाता है अब शिंद पर अरवों ने कब आक्रमन किया तो इसका सही उत्तर होगा अरवों ने 712 हिस्वी में शिंद पर आक्रमन किया था प्रसन नमर 9 जाता है नेक्स्ट मेहमूब गजनवी के दो भारती आक्रमन के नाम बताईए तो इसका सही उत्तर होगा आनंद पर आक्रमन एक हजार आठ हिस्वी और दूसरा है सोमरात पर आकरमन एक हजार पच्चिस हिस्वी प्रसन नमर दस है आता है महमूद गजनवी का सबसे प्रसिद आकरमन कब और कहां हुआ था तो इसका सही उत्तर होगा मैमूद गजनवी का सबसे प्रसिद आकर्मन एक हजार पच्चिस इसवी में सोमनात के मंदिर पर हुआ था चलिए फ्रेंट्स नेट कुशना आता है मुहमद गोरी के आकर्मन के समय उत्तरी भारत के दो राजपूत वन्सों के नाम लिखिए तो इसका सही उत्तर होगा पहला है दिल्ली अजमेर का चोहान वन्स और दूसरा है कर्नोज का गहरवाल वन्स ठीक है फ्रेंट्स कर्नोज का गहरवाल वन्स चलिए फ्रेंट चाकर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और सेयर जरू कीजिएगा और जिन्होंने हमारे चैनल को अवी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कीजिएगा प्रसन नमर 12 जाता है गुलाम वंस या दास वंस की स्थापना किस ने की थी तो इसका सही उत्तर होगा गुलाम वंस की स्थापना कुतु बुद्धी नेवक ने की थी प्रिसन नमर तेरह जाता है गुलाम वन्स के पस्चाथ किस वन्स की स्थापना हुई तो गुलाम वन्स के पस्चाथ खिलजी वन्स की स्थापना हुई चलिए प्रिसन नमर चोदह जाता है सल्तनत काल में राज्य का प्रमुक कौन होता था तो इसका सही उत्तर है सल्तनत काल में राज्य का प्रमुक सुल्तान होता था प्रसन नमर 15 आजाता है संतलत सल्तनत काल में राज्य का प्रधान मंतरी क्या कहलाता था तो इसका सही उत्तर होगा संतलत काल में राज्य का प्रधान मंतरी या मंतरी वजीर कहलाता था चले प्रसन नमर 16 तरफ चलते हैं, next भक्तिकाल के पुर्मुक्षंतों के नाम लिखे तो friends, important question है सभी के लिए जो BTC कर रहे हैं उनके लिए तो है ही जो BTC नहीं कर रहे हैं उनके लिए भी क्योंकि पूछ लेता है भक्तिकाल के संत या कभी कौन-कौन से हैं तो इन में से हमें पढ़ लेंगे अच्छे से संत कभीर, चेतन्य, नानक, रैदास, नाम देव, आदी भक्तिकाल के पुर्मुक्षंत थे चलिए, प्रसन नमर 17 आजाता है सूर्य के परिवार को क्या कहते हैं, तो इसका उतर होगा सूर्य के परिवार को सोर्मंडल कहते हैं, प्रसन नमर 18 आता है उपग्रह क्या है, तो इसका सही उतर होगा उपग्रह एक छोटा खोगोल्य पिंड है, जो अपने ग्रह की परिक्रमा करता है प्रसन नमर 17 आता है, सूर्य क्या है तो इसका सही उतर होगा, सूर्य एक तारा है जो प्रकास और उर्जा परदान करता है चलिए, आज के लास्ट क्वेशन की तरफ चलते हैं प्रसन नमर 20 है, सूर्य परिवार में सूर्य के चारो और घूमने वाले ग्रहों के नाम बताईए यानि सूर्य परिवार में सूर्य के चारो और घूमने वाले ग्रहों के नाम बताने है फ्रेंट्स फिर से पढ़ लीजेगा ये सूर्य से बढ़ते क्रम में है यानि जिस क्रम में बीच में सूर्य है उसके बाद कौन सा ग्रह है इस तरीके से इस सीक्वेंस में लगे हुए है आपको पता भी चल जाएगा कि कौन सा ग्रह किस ग्रह के बाद आता है या किस ग्रह से पहले आता है एक बार अच्छे से फिर से पढ़ लीजेगा हमारे सोर परिवार में सूर्य तथा उसके चार और घूमने वाले आठ गिर है बुद्ध, सुक्र, प्रत्वी, मंगल, ब्रस्पति, सनी, अरून एवं वरून हैं तो फ्रेंड्स आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बताएगा अगर वीडियो आपको अच्छे लगी हो तो लाइक और से जरूर किजिएगा और जिन्हों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब किजिएगा